Hello friends, welcome to Sonam fashion. आज के वीडियो में हम 4 tucks blouse me tucks यानी कि डॉट लगाना सीखेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये अस्तर एंड मेन फैब्रिक को आपस में अच्छे से स्टिच कर लिया है। बेल्ट को भी मैंने रेडी कर लिया है सिल के। यहाँ पर मैंने 34 साइज का blouse लिया हुआ है और इसी में आज हम टक्स लगाना सीखेंगे। तो देखिए, टक्स लगाने के लिए सबसे पहले हमें लगाना रहता है नीचे वाला टक्स, और इस टक्स का ये जो हमारा मेजरमेंट रहता है वो हम लेते हैं हुक या आई वाली साइड से 3.5 इंच। इसके बाद देखिए, इसे ऊपर की तरफ हम 2 इंच पर एक निशान लगाएंगे। 2 इंच लेना है हमें ऊपर की तरफ। इसके बाद हमें हुक या हाई वाली साइड टक्स लगाना है, तो उसके लिए हमें इस पट्टी का मेजरमेंट लेंगे। तो यहाँ पर आ रहा है हमारा 5.25 इंच। तो 5.25 इंच का जितना भी हमारा हाफ होगा उतने पर एक निशान लगा लेंगे और इस टक्स को अंदर की तरफ हम लगाएंगे 2.25 इंच। इसके बाद देखिए, हमें कमर साइड वाला टक्स लगाना है, तो उसके लिए हमें इस तरीके से 2 इंच पर निशान लगाना है और ये जो हमने नीचे टक्स लगाया है वहाँ से हम 2 इंच पर एक निशान लगाएंगे और इसे देखिए कमर के साइड ये जो हमने निशान लगाया है उसमें मिला देंगे। अब देखिए, हमें आर्म होल की तरफ से एक टक्स लगाना है। तो देखिए यहाँ पर ये, ये जो हमने कमर के साइड से टक्स लगाया था वहाँ से हम आर्म होल की तरफ नापेंगे 2 इंच पर और इसे देखिए कुछ इस तरीके से आर्म होल की साइड मिला देंगे। तो यहाँ पर हमारा एक सर्कल बन के आना चाहिए। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सर्कल बन गया है और इन चारों टक्स के बीच का स्पेस भी हमारा 2-2 इंच रहना चाहिए। इसके बाद ये जो हमने पहला टक्स लगाया है नीचे की तरफ, इसे हम दोनों तरफ से हाफ हाफ इंच चौड़ा करेंगे और ऊपर की तरफ तिरछा मिला देंगे, क्योंकि पहला टक्स हम थोड़ा चौड़ा डालते हैं, बाकी के तीनों टक्स को थोड़ा सी ही चौड़ाई देते हैं। इसके बाद देखिए जो हमारे बाकी के 3 टक्स हैं इनमें हम लगभग 2-2 सेंटीमीटर चौड़ा करेंगे ऊपर की तरफ से और देखिए नीचे की तरफ हमें इसे मिला देना है तिरछे में। सेम इसी तरीके से हमें तीनों टक्स को थोड़ा थोड़ा सा चौड़ा कर लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने टक्स लगा लिए हैं और अब देखिए हमें इनमें सिलाई लगानी है। तो सिलाई लगाने के लिए देखिए सबसे पहले हम नीचे वाला टक्स लगाएंगे। इसे इस तरीके से पलटना है, अच्छे से पकड़ना है और इसमें देखिए हमें सिलाई लगा देनी है। जितना भी मैंने मेजरमेंट लिया है यहाँ पर टक्स लगाने के लिए उतने पर सिलाई लगा लेनी है और टक्स में सिलाई हमें हमेशा डबल लगानी है। तो पहला टक्स हमारा कुछ इस तरीके से रेडी है।
इसी तरीके से <coughs> ये जो हमारे बाकी के तीन टक्स हैं, इनमें भी हमें सिलाई लगा लेनी है। टक्स लगाते टाइम देखिए कपड़े को हमें अच्छे से पकड़ना है ताकि हमारा अस्तर एंड मेन फैब्रिक दोनों आपस में ज्वाइंट हो और उसके बाद हमारा टक्स लगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुछ इस तरीके से चारों टक्स की सिलाई लगा ली है इसमें। ये देखिए कुछ इस तरीके से रेडी हो गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारा पफ बन के आ गया है इसमें। इसके बाद हम बेल्ट को लेंगे और बेल्ट को भी देखिए हमें इसमें स्टिच करना है। <coughs> तो बेल्ट को और ये जो हमारा टक्स वाला है हिस्सा हिस्सा है, इसे हम अच्छे से रखेंगे एक दूसरे के ऊपर। यहाँ पर हम हाफ इंच का गैप देते हुए इसमें एक सिलाई लगा लेंगे। बेल्ट को हमेशा हमें आगे की तरफ से ज्वाइंट करना है। एक सिलाई लगाने के बाद देखिए हमें बेल्ट को पलटना है नीचे की तरफ और दूसरी सिलाई हमें यहाँ पर और लगा देंगे बेल्ट के ऊपर। सिलाई हमें बिल्कुल किनारे लगानी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसमें बेल्ट को भी अटैच कर लिया है कुछ इस तरीके से। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे पार्ट में भी tucks लगा लेने हैं। वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।